नमस्कार दोस्तों आप देख रहें टीवी 20 न्यूज़ पर फटा फट खबरें मैं हूँ आपके साथ असुक बर्मा बने रही है हमारे साथ उत्रप्रदीश की आजमकर जिली में एक ठेकदार वसुत खोर की धाथा हतियार से हतिया का मामला सामने आये खोन से लत्पत लास मिलने से हिलाके में हड़कब मच गया है पहरे जनों ने रोड को चका जाम कर दिया पेड़ित हतियारों के ग्रपतारी की मांग कर रहे है जानकारी के अनुसार मृतक राकेश कुमार दिदार गंज थाना च्छेतर के सुरहन गाउं का रहने वाला है जिसकी धारधार हतियार से हतिया की गई है उनका सो गुरुवार सुबा मार्टिन गंज, दिदार गंज, रोट पर कोटियापुरा, गाउं के पास सड़के किनारे मिला उसके सरीर पर कई जगह जखमों के निसान मिले हैं जिन से लग रहा है कि उस पर धादार हतियार से हामला किया गया था सरीर से खुन बह रहा था जिस करन सव खुन से लटपत पड़ा हुआ था विर्तक ग्राम प्रधान हेमलता सिंग के परिवार से संबंद रखता है इस वज़ा से मर्डर मिश्ट्री और गहर आ गई है ग्रामलों के सुचना पर परिजन और पुलिस मौके पर पहुच गई पुलिस ने आरू आसपास मौज़ूद घटनास्तल का मौना किया और सौब को कबजी में लेकर पुश्ट माटम के लिए भेज़ दिया है पुलिस ने मौज़ूद घटनास्तल पर लोगों से पूचताच किये राकेश खेते किसाने के साथ ब्याज पर पैसा देने का भी काम करता था आसन का जटाए जा रही है इसी बीबाद में उनके हत्या की गई है राकेश बुदवार सामकों घर से निकला था हत्या को लेकर ग्रामड और परजन काफी आकरोसित है हलाकि हत्या क्यों की गई इसके बारे में कुछ भी असपस्ट नहीं हो सका है इलाकाई पुलिस लोगों कबजे में लेकर जांच में जुट गई है राकेश खेती किसाने के साथ ब्यास पर पैसा देना का काम करता था आसंका चताय जा रही है इसी भी बाद में उसके हत्या की गई है पुलिस लिख्षक ने बताया कि राकेश छेकदारीवा पैसे के लिए निदेन का काम करते थे कि पैसे के लिए प्रयांगा को घटी हैं कि पैसे के लिए कि फॉह इनकी love रॉआ निखले थे दावत खारण के लिए और इनकी लाश मिली है इस संब्मद में लाश को मोर्चरी भेजा गया है और इस सम्मद में मुकदमा पंची किरतका कारवाई की जा रहे 20 रूपसे क्योंकि यह कुछ कारवाटा पैसे का लें देन का भी करते हैं ठेकदारी का करते तो निश्चित रूप से कोछ इनके लें देन का जैसा अभी तक प्राइमेरी इंपुट है लेन देन का जगडा रहा होगा और उस सम्मन्द में सारी जानकारी की जा रहे है और बहुत जल्दी केस को वर्काउट किया जाए नहीं देखे यह जो डेड़ बाड़ी मिली है इसकी इसकी बाड़ी मोर्चरी भिजवादी गई थी और अभी जब पंचातनामा भरा एक पंचातनामा भरा जाएगा तो फिर सारी चीजे के लिए जब भी लॉर्ण ओर्ड़ की समस्या होती है तो पुलिस डेड़ बाड़ी को वहां से उठाती है और पंचातनामा कोई जरूरी नहीं के मौके पे ही किया जाए क्योंकि पंचातनामा उसका मोर्चरी में भरा जाएगा और जो भी इसमें कल्प्रिट्स होंगे उनके खिलाब कारवाई कि देखें वह कुछ गावाले अक्रोशित थे और कुछ ऐसे अनगला टाइप के लोग थे जो यह मांग कर रहे थे कि डेड़ वाड़ी को मौके पर लाए जा पात्र लाभारतियों के लिए दूर का सपना समान दिख रहा है 4106 गावों के लिए मात्र 70 कौमन सर्विस सेंटर की मात्र 16 दिनों के अभियान में 58,033 लाभारतियों तक पहुच पाना एक कठिन कारे हैं जिसमें गावों में ने टवर्ग की समस्या अधार के सत्यापन में अंगठानी सान का ना मिलना, बिजली के समस्या बनवाने हित रुपए की कमी, दस्तावेजों में नाम का मैच न करना और पुर्व में पंजेकरण के फस्चात अब तक प्रमान ना मिलने से लाभारतियों में नराजगी आथ के करण से प्रते दिन कोल्डेन कार्ड लक्ष स कम ही बन पा रहा है, वीडित हो कि सासना देश के आधार पर स्वास्त विभाग द्वारा चिले में 16 दिनों का विसे इस अभ्यान चलाया जा रहा है, इस अभ्यान में स्वास्त विभाग के करमचारियों के साथ ही, साथ समाजिक संस्ताओं का भी साथ मिल रहा है, लेकिन त वियान को 31 दिसम्बर 2020 के बजाए 28 फरवरे 2021 तक चलाए जाए ताकि तमाम कटनायों को जिलते हुए गोर्डिन कार्ड के लक्ष को पूरा किया जा सके। लड़ीया गुण थाना च्छेतर के के गाउं की वादनी ने लेके तर्या था कि मेरी पूतरी को गाउं के हरिलाल पूतर भिर्गु घर में अकेला पाकर कट्टा लाकर खित में ले गया उसके साहथ दुसकर्म किया और उसका वीडियो भी बना लिया और लड़की को धमकी दि वीडियो सोसल मीडिया पर वाल कर दिया गया इसके संब्द में थाना मुकदमा पर थाना पर मुकदमा पंच कर पुलिशनी आड़ोपी को गिरफतार कर जिल भेई दिया है घटना के बारे में क्या कुछ कहा है इस पी आजमगड में आपको सुनवाते हैं थाना बैरे अज्णी में आज एक जूति के साथ खीत में ले जाके ब्रादकार की खटना होई थी दुषकरम की खटना होई थी उसके समन में तळकाल मुकदमा दर्श के आगया और उसमें अभिव्थ दौरा ये बताय गया था कि उसके द्वारा उसके जो चितर हैं वो वारेल के जाएं मुकदम पंजीर के अफिको तत्काल कष्टार के जाएं उसे जेल बेचा जाए रहा हुए इसे दोरान मुकवीर ने बताया कि कुछ लोग तीन मोटरसाइकल से जगमलपूर मोड के आगे सुनसान अस्थान पर इकठा हैं यह लोग रातरी में पीक अप की जर्ये गोवंसिया पसों की चोड़ी शुपे लात कर वध हित भी हार ले जाते हैं इस सुचना पर थाना देक् पॉलिस बलब पर लप्रण शक्रजान से मारने की नियत से फैर कर दिया पॉलिस बल त्वार प्रस्थी कर से बचाा करते फ़ introduct यो को एक बार की घिर कर आवस्यक बल्परियोग कर समय आप किजिएगा आवस्यक बल्परियोग कर इनको ग्रफतार कर लिया गया तता चार बेक के दिरौन इन्होंने और कई ऐसी वार्दातों का जिक्र किया है जो यह घटनाय करने वाले थे लूट बाट की इनकी दिस्तारी से वह घटनाय प्रिवेंट हुई है और निश्चित रूप से इसे आगे आने वाले समय में घटनाव पर रोक लगी है इन्होंने कुछ और करने वाले थे जो आपके जन्सेवा केंद है उसमें कुछ लूट पाट की घटना करने वाले थे उस उस उन घटनाओं के बारे में बताया है और आगे किया साबधानी उस उशुचा में रखनी है ताकि और लोग इस तरह गटनाय ना कर सके वो मेरे दाए एक मिटिंग भी की गई है और जन्सेवा केंदर वालों को बताया गया है कि इस तरह की घटनाय रोकने के लिए क्या हम कर सकते हैं और क्या साथधानी हम बरत सकते हैं इसके बारे में मैंने उन्हें बता है भी है और इस वक्त की ये बड़ी खबर है जो आजमगड के मुबारक पूर से आ रही है जहां के थाना च्छेतर के अवारी गाओं में गुरुवार की सुबा पुखरे में मचली मारने कए मामा भांजे की डुबने से मौत हो गई है डुबने की सुचना मिलते ही परिवार में कोहराम मच गया परेजिनों का रो रोकर बुरा हाल था मौके पर पहुंचे तसिल्दार ने सरकाई लाब दिलाने का आस्वासन दिया है और पूलिश ने सौब को पोस्ट मार्टम के लिए भेज़ दिया है आपको बता दे हैं कि ननिहाल मेरा रहे 15 वर्षी प्रितम अपनी मामा 18 वर्षी नागेंदर के साथ सुबा गाओं के पास सिक्स लेन की रोड बनाने के लिए गड़ा खोटकर मिटे निकाली गई थी जो काफी गहरा था उसमें मचली मारने के लिए दोनों लोग गए थे और प्रितम का फैर फिसल गया और डूबने लगा जिसे बचाने के लिए मामा नागेंदर भी कूद गया और गड़ा बड़ा होने के कारण दोनों डूब गए आसपास के लोग जब तक दोड़ कर आते और दोनों को आन फाने में बाहर निकला गया और उप्चार के लिए अस्वास के लिए मुबारक फूले गए जिनों का रोरो कर बुरा हाल है और छेतर में कोराम चाहुआ है अपकबर दोतर प्रदेश के जनपद आजमगर से है जहां के स्राइमीर थाना छेतर के अंतरगत पूलेश ओके सिपस्यम साइट मुख्यमार्ग पर जमीनी विवाद में विवाद हुआ मुखमत जिसान पुत्र असफाक एहमेद धिवानी पर मुकदमा बिचराधीन है फिर भी दूसरी पक्ष के आरूप है कि फिर भी दूसरे पक्ष के मुहमत आकरम अब्दुल्ला अब्दुल हमीद पप्पु मुहम्मद गुड़ अब्दुल अलिल जो जिसान की जगह है चवरन कब्जा कर रहे हैं मना करने पर मार पीट करने पुतार हो जा रहे हैं जिसमें मुहम्मद इब्राहिम पुद्र असफाक अमद को मारे पीटे भी हैं और उनका मुबायल पर तोड़ दिया है उसमें डैल्सो पर कॉल किया गया था घटना की सुझना लेखित रूप से थाने में दिया गया था जिससे अभी तक मुहम्मद इब्राहिम पुद्र असफाक अमद को कोई सुनवाई नहीं हुआ है जो जमीन है कि आपके पिता जी के नाम पे कैसे क्या माम रहे पिता जी के नाम थी माई तरीके दे बैनामा कराई ते कौन कौन बैनामे में सामिल है जो आपके पच्छी लोग है और इन लोगों में धमका अंका के लिपा है कर नहीं होगा है ते मेरो बारा जी की अग acceso जल धी जली है और अम लोग 要 धीवानगा कि अ जल बार गाल कि यह प्लामारा की ब्תजा संवाटते घया है अर इसे पहले और इसर पहले सार और इसर पहले सार अर इसर पहले स सिर में घर मेसी इतार भी और जमीन में नस्येट दिये थे, सब लोग जन्ता बहुत थी, मगर कोई नहीं कोड़ाने आया, क्योंकि सब लोग से है, ताटा सम आया, थाने की गाली भी खड़ी थी, बद्रकार भी आया, फोड़ो के चले जाये, मगर कुछ नहीं कारवाई है।